How to solve a case study, यानी Case Study को कैसे सॉल्व करें। उससे पहले आप समझिए कि Case Study होता क्या है। देखिए, Case Study कुछ नहीं है, Case Study यानी कि कोई घटना होती है, कोई सिचुएशन होती है जिसके बारे में डिटेल्ड स्टोरी लिख दी जाती है और उसको पढ़कर जो है लोग कुछ ना कुछ सीखते हैं। यानी कि सपोज करें कि किसी कंपनी में कोई प्रॉब्लम आई और उस प्रॉब्लम को उस कंपनी ने कैसे सॉल्व किया उसके ऊपर डिटेल्ड स्टोरी लिख दी गई है और उसको पढ़ के जो है अलग अलग कंपनी जो है अपने यहाँ पर अगर वो उस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये Case Study होता है। जैसे आप होता नहीं है कि बुजुर्ग लोग जो होते हैं, जो हमारे दादा होते हैं, सीनियर लोग होते हैं, वो अपना एक्सपीरियंस बताते हैं और उस एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप जो है सीख लेते हैं कि हाँ हमें भी ऐसा करना चाहिए, फिर ऐसा नहीं करना चाहिए। तो वही चीज़ Case Study होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि डिटेल्ड स्टोरी होता है किसी भी सिचुएशन की। तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो क्या होगा, detailed story of something a company did और हैपेंड, यानी किसी कंपनी ने कुछ काम किया या फिर कुछ कंपनी में कुछ कोई घटना घटी, उसकी जो डिटेल्ड स्टोरी होती है वही Case Study होता है। वहाँ पे कोई कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, किसी कंपनी में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो गया, उसके ऊपर आपने स्टोरी लिख दी तो वो केस बन जाता है। किसी कंपनी ने कुछ घटना घटी, उसके बाद क्या क्या हुआ उस घटना घटने के बाद, उसके ऊपर आपने डिटेल स्टोरी लिख दी तो वो केस बन जाता है। या फिर किसी कंपनी में कोई प्रॉब्लम आई, उस प्रॉब्लम को कैसे कंपनी ने डील किया, कैसे कंपनी ने उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उसके ऊपर डिटेल्ड स्टोरी लिख दी तो वो चीज़ क्या हो जाती है, वो केस बन जाती है। और यही केस पढ़कर लोग जो है डिफरेंट डिफरेंट जो रिसर्चर्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो कंपनीज होती हैं, इन केसेस के बेसिस पे अपने यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम आती है उसको सॉल्व कर ले जाते हैं। तो जब आप, आप mba कर रहे हैं, bba कर रहे हैं, वहाँ पे अगर Case Study आता है तो कैसे सॉल्व करें। अब सपोज करिए कि आपको एक केस मिल गया, उस केस में बताया गया कि कोई कंपनी है, वहाँ पे सीनियर एम्प्लॉयज़ हैं, वहाँ पे यंगर एम्प्लॉय हैं, वहाँ पे कितने परसेंट सीनियर हैं, कितने परसेंट यंगर हैं, वो अलग अलग डेटा आपको दे दिया गया और वो कंपनी प्रमोशन करना चाहती है। तो आपको क्वेश्चन पूछा गया कि वहाँ पे बता दिया कि Case Study को पढ़कर बताइए कि कंपनी को प्रमोशन जो है सीनियरिटी बेसिस पे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो उस केस को आप पढ़ेंगे, वहाँ पे एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को देखेंगे, सीनियर की परफॉर्मेंस ज़्यादा है या फिर यंगर की परफॉर्मेंस ज़्यादा है, या फिर किसका एम्प्लॉय, एम्प्लॉय टर्नओवर किसका ज़्यादा है या फिर कम है, उसके बेसिस पे फिर आप जो है अपना सजेशन देते हैं उस, अ, क्वेश्चन के सॉल्यूशन में। तो यहाँ पे देखिए Case Study में क्या होता है कि आपको अपना सजेशन देना है, अपना ओपिनियन देना है। Case Study में कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं होता है, लेकिन हाँ रेलेवेंट जब तक आप लिख रहे हैं, ठीक है, आपके ओपिनियन के अकॉर्डिंग हो सकता है कि किसी प्रॉब्लम को दूसरे तरीके से सॉल्व किया जा सकता है, दूसरे पर्सन के अकॉर्डिंग उसी प्रॉब्लम को दूसरे तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। तो Case Study में आपको अपना सजेशन देना होता है, ओपिनियन देना होता है, रेलेवेंट हो लेकिन, यानी कि एम्प्लॉय को प्रमोट करना है सीनियरिटी के बेसिस पे, तो उससे रिलेटेड ही आंसर आप वहाँ पे लिख रहे हैं। यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं होता है नॉर्मली, अगर आप रेलेवेंट लिख रहे हैं तो गलत नहीं होगा। हाँ, नंबर ज़्यादा या कम हो सकते हैं, लेकिन नंबर सभी को मिलते हैं। तो कैसे सॉल्व किया जाता है Case Study? तो सबसे पहला देखिए, अगर आपके पास टाइम है तो सबसे पहले आप उस Case Study को डिटेल में पढ़िए, उसके बाद क्वेश्चन पढ़िए। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है तो आप सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़िए, रीड the question. Question को आप पढ़ लें डिटेल में, उस क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, उसके बाद फिर आप जो है read and examine the case thoroughly, यानी कि उस case study को फिर आप पढ़िए और उसको समझिए और उसको समराइज करिए, यानी कि नोट्स बनाइए, हाईलाइट करिए रेलेवेंट फैक्ट्स को, अंडरलाइन करिए जो भी की प्रॉब्लम्स है उस कंपनी में, ठीक है, उसको आप जो है नोट्स बनाइए, समराइज करिए या फिर उसको अंडरलाइन कर लीजिए जो भी मेन प्रॉब्लम है, और उसके बाद उसको स्वॉट एनालिसिस करिए, यानी कि उस कंपनी की क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या थ्रेट है उस केस के अंदर, उस केस में जो भी उसकी स्ट्रेंथ है, उसकी वीकनेस बताई गई है, फिर अपॉर्चुनिटी है, उसकी थ्रेट है, उसको जो है आप एनालाइज करिए। और उसके बाद प्रैक्टिकली थिंक करिए, यानी कि अगर आप सोचिए कि उस कंडीशन में होते तो फिर आप जो है क्या करते, तो वहाँ पे उसके बेसिस पे जो है फिर आपको बेस्ट अल्टरनेटिव सोल्यूशन जो है वो फाइंड आउट करना है, उसको सजेशन देना है। क्लियर? तो बेस्ट अल्टरनेटिव सॉल्यूशन कैसे देना है, उस प्रॉब्लम को समझिए, अपने आप को इमेजिन करिएगा आप वहाँ पे खड़े हैं और जो भी आपने थ्योरेटिकल नॉलेज पढ़ी है, मार्केटिंग से रिलेटेड केस है तो मार्केटिंग मैनेजर का सोचिए, फाइनेंस से रिलेटेड Case Study है तो फाइनेंस से रिलेटेड फाइनेंशियल मैनेजमेंट का केस वहाँ पे जो है थ्योरेटिकल नॉलेज को अपने दिमाग में रखिए और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करिए। तो यही चीज़ Case Study में करनी है। सपोज करिए कि मार्केटिंग का कोई Case Study बन सकता है कि वहाँ पर आपको बता दिया गया कि कंपनी है वो जो है आ, कोई स्पेसिफिक मार्केट चूज़ करना चाहती है अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए। सपोज करिए वो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट जो है लॉन्च करना चाहती है, तो बताइए वो सेगमेंटेशन किस हिसाब से करे। तो अब यहाँ पे पूछ लिया गया सेगमेंटेशन किस हिसाब से करे, तो आपको जो मार्केटिंग मैनेजमेंट में सेगमेंटेशन पड़ा है उसके बेसिस पे आपको बताना होगा कि सेगमेंटेशन वो जियोग्राफिक के बेसिस पे कर सकता है, वो कंज्यूमर के इनकम के बेसिस पे कर सकता है, वो साइकोग्राफिक बेसिस पे कर सकता है या फिर डेमोग्राफिक बेसिस पे कर सकता है। तो आपको जो है वो थ्योरेटिकल नॉलेज का यूज़ करके उस कंपनी के सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसको सजेशन देना होता है। देखिए जब आप आंसर लिखते हैं आप लिख सकते हैं as per my suggestion, as per my opinion. तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि यहाँ पे क्या आप सजेशन दे रहे हो, ओपिनियन दे रहे हो कि ऐसा करना चाहिए कंपनी को अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो सीनियरिटी के बेसिस पे प्रमोशन करना चाहिए या फिर सीनियरिटी के बेसिस पे प्रमोशन नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर सीनियरिटी के बेसिस पे प्रमोशन करते हैं तो जो यंगर्स एम्प्लॉय हैं वो जो है उनका एम्प्लॉय टर्नओवर बढ़ सकता है, वो छोड़ के जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगेगा कि यहाँ तो सीनियरिटी के बेसिस पे होता है तो हमारा हमारे टाइम बीस साल बाद आएगा, तो ऐसा उनको लग सकता है। तो आप जो है जो भी यहाँ पे सजेशन दे रहे हैं उसके पीछे आपको रीज़न भी देना पड़ेगा। क्लियर? तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको जो है बतानी है। तो आपको Case Study इस तरीके से सॉल्व करनी है। Wish you all the best, keep watching.